Kishwer Merchant और Suyyash Rai टीवी इंडस्ट्री के फेमस कपल कहे जाते हैं। Suyyash Rai हिंदू पंजाबी फैमिली से हैं, जबकि Kishwer Merchant मुस्लिम फैमिली से ताल्लुक रखती हैं। अलग अलग धर्म होने के कारण दोनों ने कोर्ट मैरिज की थी। किश्वर और सुयश के बीच आठ साल का एज गैप है। वो पति से आठ साल बड़ी हैं। किश्वर का कहना है कि दोनों के बीच उम्र के फासले को लेकर काफी सवाल खड़े हुए थे। किश्वर ने खुद से आठ साल छोटे एक्टर Suyyash Rai से शादी की थी। हालांकि सुयश की मां इस रिश्ते के लिए राजी नहीं थी। खुद किश्वर ने इस बात का खुलासा देबीना बनर्जी के पॉडकास्ट में किया। किश्वर कहती है, मैं एक मुस्लिम हूं और मैंने हिंदू लड़के से शादी की है। हम दोनों के रिश्ते में धर्म कभी दीवार नहीं बना। सुयश की बहन ने एक मुस्लिम लड़के से शादी की है। हालांकि मेरे और सुयश के बीच उम्र एक मुसीबत बनी थी, पर अब मैं इसका महत्व समझती हूँ। किश्वर कहती हैं, अगर मेरा बेटा आगे भविष्य में मुझे आकर बोलेगा कि मैं अपने से बड़ी लड़की से शादी करना चाहती हूं, तो मैं कभी इस तरह रिएक्ट करूंगी जैसे सुयश की मां ने किया था। मेरे लिए मुश्किल था क्योंकि मैं सुयश से बड़ी थी, वो भी आठ साल। सुयश की मां की तरफ से थोड़ी मुश्किल आई, पर फिर भी वो मान गई। अब शादी हो चुकी है और हम दोनों बहुत खुश हैं। किश्वर चालीस की उम्र में मां बनी थीं। उन्होंने नेचुरली कंसीव किया था। इस बारे में बात करते हुए किश्वर ने कहा, उन्हें तो पहले पता ही नहीं चला कि वो प्रेग्नेंट हैं। उनकी प्रेगनेंसी बिल्कुल भी प्लान नहीं थी। वो और सुयश तो बेबी को लेकर बिल्कुल टेंशन में नहीं थे। हालांकि उनकी मां चाहती थी कि दोनों जल्द पेरेंट्स बन जाएं। सुयश और किश्वर ने पेरेंट्स से कहा था कि वो पेट पेरेंट्स बनकर ही खुश हैं। एक इंटरव्यू में किश्वर ने बताया था कि उनकी सी सेक्शन डिलीवरी हुई थी, कोई कॉम्प्लिकेशन नहीं थे, लेकिन उन्होंने खुद फैसला किया कि वो सी सेक्शन से बच्चे को जन्म देंगे। किश्वर ने बताया कि मां बनने के बाद उनका वजन काफी बढ़ गया था। किश्वर के टीवी करियर की बात करें तो उन्होंने कई शोज में काम किया है। प्यार की ये कहानी, कैसी है यारियां, डियर इश्क, कहां हम कहां तुम जैसे सीरियल्स में Kishwer Merchant साथ नजर आई हैं। किश्वर और सुयश की शादी सोलह दिसंबर दो हज़ार सोलह को हुई थी। शादी के पांच साल बाद कपल ने अगस्त दो हज़ार इक्कीस में अपने बेटे का स्वागत किया था।
ऐसे ही और वीडियोस के लिए आप Naari के पेज को यूट्यूब पर सब्सक्राइब।
फेसबुक पर लाइक।